कहीं BJP वोट कटवा बनती है, कभी AIMIM कहीं वोट कटवा बनती है। राजा सिंह AIMIM का क्या BJP का दोनों का जॉइंट एमएलए है। BJP, बीआरएस और AIMIM ये दोनों एक ही है, सिर्फ कांग्रेस का रास्ता रोकने के लिए कोशिश कर रहे।
पांच राज्यों में चल रहे चुनाव की आंधी तेलंगाना के हैदराबाद में देखने के लिए मिल रही है, जहां एक तरफ ओवैसी भले ही कांग्रेस और BJP पर निशाना साध रहे हों, लेकिन इन दोनों के साथ वह राजनीतिक सियासत और सरकार भी चला चुके हैं। अब ऐसे में चारमीनार विधानसभा की अगर बात करें तो यहाँ पर मतदाताओं को रिझाने की बजाय उनके साथ जो आरोप लग रहे हैं कि कहीं न कहीं BJP और AIMIM आपस में मिली भगत के साथ इस इलाके में बार बार चुनाव जीतती है और यहाँ से एक मोटी रकम कमाती है। हमारे साथ कांग्रेस से उम्मीदवार हैं, हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि AIMIM और BJP की बात करें, एक दूसरे पर छींटा डालते हैं, दाग लगाते हैं, लेकिन अंदरूनी कलह क्या देख पाते हैं आप?
देखिए, ये दोनों भी वोट कटवा हैं। कांग्रेस का vote bank Dalit, SC ST, minorities Congress का वोट बैंक है। ये जानते हैं कि ये मुत्तहिद हो गए तो कांग्रेस पार्टी को कोई हरा नहीं सकता, इसीलिए कहीं BJP वोट कटवा बनती है, कभी AIMIM कहीं वोट कटवा बनती है। ये हमारे विधानसभा के बारे में बात करें, यहाँ पे 37% नॉन मुस्लिम्स है और कई और कम्युनिटीज भी है। यहाँ पे BJP वोट कटवा का रोल अदा करती है ताकि नॉन मुस्लिम्स के वोट काट के AIMIM को रास्ता बनाती है। ऐसे कहीं AIMIM वोट कटवा होती है, कहीं BJP वोट कटवा होती है कांग्रेस का रास्ता रोकने के लिए।
जैसे कि ये कहा जाए कि जैसे राजा सिंह के सामने AIMIM ने अपना उम्मीदवार नहीं खड़ा किया, लेकिन अगर चारमीनार की बात करें तो यहाँ पर दावेदार उन्होंने उतार दिया है, जबकि उनके उम्मीदवार होते हुए।
यहाँ पे राजा सिंह को ऊपर लाने में ही राजा सिंह उनका 8वां कैंडिडेट है। 7 कैंडिडेट उनके यानी जो जीत के आने वाले एमएलए है, उसके बाद 8वां एमएलए राजा सिंह AIMIM का क्या BJP का दोनों का जॉइंट एमएलए है। इनका 8वां कैंडिडेट BJP का राजा सिंह AIMIM का कैंडिडेट है।
क्या लगता है कि मतदाताओं को अब जागरूक हो जाना चाहिए? मतदाताओं को, जो वोटर हैं, उनको ये बात अब समझ लेनी चाहिए कि इनके दिखाने के दांत कुछ और है और खाने के दांत कुछ और है।
देखिए, आज सोशल मीडिया की तरफ से पब्लिक, यंगस्टर्स हर चीज़ आज ये समझ चुके हैं कि BJP, बीआरएस और AIMIM ये दोनों एक ही है, सिर्फ कांग्रेस का रास्ता रोकने के लिए कोशिश कर रहे। ये अब नहीं चलेगा। अब अवाम जागरूक हो चुकी है और अब की बार कांग्रेस को भारी अक्सरियत से मुंतखब करेगी और भारी अक्सरियत से राहुल गांधी जी को और प्रियंका गांधी जी को, खड़गे जी को और हमारे तेलंगाना में रेवंत रेड्डी को सक्सेस करेगी। और ये अब की बार कांग्रेस पांचों स्टेट्स में भारी अक्सरियत से जीत के आएगी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। तो जिस तरीके से देखा आपने कि AIMIM की जो कहानी है वो केसीआर से लेकर BJP से मिलती जुलती है, इस तरीके के आरोप हैं। ये तीनों कह सकते हैं कि एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। बहरहाल इनके बयान पर मतदाताओं का रुझान कितना होता है और चार मीनार में क्या कांग्रेस का पंजा खिलता है, इस पर भी सबकी निगाहें टिकी हुई है। नवभारत समाचार के लिए हैदराबाद के चार मीनार से मुरारी सिंह।